हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप भी अपने प्लांट्स के साथ बेहद खुश होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर करते हुए बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रही हूँ, क्योंकि अब इस कैंपस से भी विदा लेने का समय आ चुका है। हमारा यहाँ से ट्रांसफ़र हो चुका है। अभी सामान की पैकिंग शुरू हो चुकी है और घर के सारे सामान के साथ साथ पौधे भी साथ जाएंगे, तो उसको भी कैसे किस तरह ले जाना है वो भी शुरू हो चुका है। कई दिनों पहले से ही इनफैक्ट शुरू कर चुके हैं और बहुत जल्दी यहाँ से जाना है। थोड़ा भावुक हो रही हूँ क्योंकि सारे पौधे को तो साथ लेकर नहीं जा पाएंगे। गमले में जो पौधे हैं कोशिश ये रहेगी कि उनको सारे को ही साथ लेकर जाऊँ, लेकिन वो भी पता नहीं ले जा पाऊँगी कि नहीं, क्योंकि पिछले क्वार्टर में भी सोच कर रखे थे कि सबको साथ लेकर आएंगे, लेकिन उसमें भी बहुत कुछ को छोड़कर आना पड़ा था। अब तो सदस्य और ज़्यादा है तो पता नहीं कितने को लेकर जा पाएंगे। यही सब सोच सोच के उदास हो रही हूँ, लेकिन पैकिंग तो करनी है। सामान से ज़्यादा मुझे इनकी फ़िक्र है कि इनकी पत्तियाँ मुड़े नहीं, इनको कोई नुकसान ना हो, पौधे सुरक्षित पहुँच जाए, इन्हें सफ़र में कोई तकलीफ़ ना हो और नई जगह में इनके लिए पर्याप्त स्पेस मिले। अभी मेरे मन में यही सब विचार चल रहे हैं क्योंकि मुझे भी नए जगह के बारे में कुछ भी नहीं पता। नया घर मुझे और मेरे गार्डन को कितना स्पेस देगा ये भी मुझे कंफर्म नहीं है, पर ये तो आभास है कि इस कैंपस जितनी जगह नहीं होगी। बहुत सारे पौधों में नई पत्ती आई है, कलियाँ बहुत सारे आए हुए हैं। जैसे गार्लिक वाइन में हाल ही में इसके ऊपर एक वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया, आपने मेरे पौधे देखे होंगे। ठंड में बहुत अच्छे इसमें फ्लावरिंग होती है। ट्रांसफ़र में क्या होगा नहीं पता, नुकसान तो होता ही है क्योंकि इसके पहले भी कई बार ट्रांसफ़र हो चुका है। और जो हार्डी पौधे होते हैं वो तो बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन नाजुक पौधे बर्दाश्त नहीं कर पाती है और कुछ पौधे तो अपना दम भी तोड़ देते हैं। ब्रह्म कमल में पहली बार कलियां बन रही है और ऐसा मुझे लग रहा है कि इसके पौधे इतना सफ़र बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे तो कलियां को झड़ा देंगे या कलियां अपने आप गिर जाएंगे, इसकी भी फ़िक्र है क्योंकि बहुत समय के इंतज़ार के बाद ही इसमें फूल देखने को मिलता है और बोलते हैं भाग्यशाली को ही ये अवसर मिलता है। इसलिए जो छोटे-छोटे पौधे हैं उसको थर्मोकॉल के पेटी बॉक्स में रखा गया है, जो आपने वीडियो में देखे हैं। और जो हैंगिंग बास्केट है आ, उनको भी ऐसे ही बॉक्स में डाला गया है। हैंगिंग बास्केट के जो प्लांट्स होते हैं, खासकर जो सक्यूलेंट्स होते हैं, वो ज़्यादातर ख़राब हो जाते हैं। जो फ्रेंड्स मेरे वीडियो को रेगुलर फॉलो करते हैं उनको पता होगा कि मेरे जो ग्राउंड गार्डन है उसमें भी बहुत पौधे हैं और ज़्यादातर पौधे मेरे हाथों ही लगा हुआ है और इसलिए शायद लगाव भी ज़्यादा है।
लेकिन सारे पौधे को साथ ले जाना पॉसिबल नहीं होगा। और कुछ पौधे को मैं छोटे गमले में रिपोर्ट की हूँ साथ ले जाने के लिए ताकि मेरे पास भी इनकी वैरायटी रहे। उसकी भी चिंता है कि वो इस सफ़र को बर्दाश्त कर पाएँगे कि नहीं। ज़मीन के जो बड़े पौधे हैं उनकी चिंता मुझे कम है क्योंकि वो अपना ख्याल खुद रख पाएँगे, लेकिन मिस तो मैं करूँगी उनको भी। इस बरसात में मैं बहुत सारे कटिंग्स लगाई हूँ ज़मीन में, उसमें जड़ें भी आ गई है, लेकिन आगे इनकी केयर कैसे हो पाएगी ये नहीं पता। जो कटिंग छोटे-छोटे पॉट में लगाई हूँ या पॉली बैग में लगाई हूँ उनको साथ ले जाने की सोची हूँ, लेकिन कटिंग है इतना हिलने के बाद वो बचा रह पाएगा कि नहीं ये भी नहीं पता। यही सब बहुत सारे विचार सवाल सवेरे शाम दिमाग में चल रही है और जिसका उत्तर मुझे भी नहीं पता है। फ्रेंड्स, जब तक आपके पास ये वीडियो पहुंचेगी हो सकता है मेरे साथ मेरे प्लांट्स भी नई जगह पहुंच जाए और आशा करती हूँ प्लांट्स भी नई जगह को जल्दी से अडॉप्ट कर ले।
करीब दो साल पहले इस कैंपस में आई थी अपने प्लांट्स के साथ, गमले के प्लांट्स के साथ और और भी बहुत सारे प्लांट्स कटिंग्स इस कैंपस में लगाए और इस काम में बहुतों ने मदद करा, उनको दिल से शुक्रिया। इस कैंपस को बहुत सुंदर बनाए हम लोगों ने और अब इस कैंपस को छोड़ के जाना है ये सोच के मन दिल बहुत भारी सा हो रहा है, लेकिन जाना ही पड़ेगा, कुछ नहीं कर सकते हैं। तो इसी के साथ फ्रेंड्स आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करती हूँ।